Hello everyone, मैं हूँ अभिशेख खानिया, I am a dancer and choreographer from Love2Dance studio और आज हम दोडिया गर्बा स्टाइल सिखने वाले हैं दोडिया गर्बा स्टाइल is one of my favorite गर्बा स्टाइल और ये स्टाइल आपको आगई, तो आप expert कहला होगे गर्बा के और आज हम इनका foundation सिखने वाले हैं So let's start to last अगर आपको दोडिया स्टेप्स बिल्कुल भी नहीं आते हैं या अभी तक कभी भी आपको नहीं किये हैं So ये वीडियो आपके लिए है So let's start सबसे पहले normal खड़े रहेगे और right leg से start करेगे Right leg से पहले मागे बढ़ेगे पहले देख लीजिए and then फिर हम slow में सिखेगे One more time अब आगे के साथ साथ हम पीछे भी जाएगे अभी हम आराम से करते हैं एकदम slowly सिखते हैं So सबसे पहले right leg को मैं आगे लेके जाओगा ऐसे इस तरह रखूगा And then left leg जो है वह मैं right leg की जगा पे रखूगा Like हाँ यहाँ पे उसके end में right leg उठेगा and then left leg पीछे करना है कुछ इस तरह So पहले आप आराम से समझे and then फिर करते हैं Yes कुछ इस तरह leg उपर रहना बहुत ज़रूरी है Then left side Yes यह उपर रहना बहुत ज़रूरी है One more time आराम से one two three go One Two Then three Four Very good One more time repetition करते रहेगे हम पीछे से आगे की ओर जाएगे तो चार स्टेप्स लेगे So आपको आइडिया आ जाएगा and start One Two and Three Four And One Two And Three Four अभी इनकी प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है So बार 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 प्रैक्टिस करते रही है अभी आप मेरे साथ भी प्रैक्टिस कर सकते हो Start One Two And Three Four And One Two And Four Three One Two Three Two On One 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 Two Three Two One Two 4, 5, 6, 7, 8, got it, yes, अभी हम जाएगे पीछे की साइड, okay, पहले हम 4 स्टेप आगे आए, अभी हम दीरे-दीरे पीछे जाएगे, so last position में हम आते हैं, last position में मेरा right leg up था, और हम पीछे जाएगे, पहले leg रखूगा मैं पीछे, and then दोडिया स्टेप लोगा, and leg up, okay, one more time करते हैं, last position, right leg को पीछे की साइड, रख के दोडिया स्टेप, अभी left leg को भी पीछे की साइड, रख के दोडिया स्टेप, इस तरह करना है, और एक बार करते हैं, आराम से समझ लीजिए, right से 1, 2, up, then left से 3, 4, up, and 5, 6, up, and 7, 8, up, that's it, अगर आपको अभी भी tension है, कि पीछे के से जाएग, वो नहीं समझ में आ रहा है, so, आराम से मैं समझाता हूँ, slow मैं समझाता हूँ, आराम से, let's start, right leg को मैंने यहाँ पे रखा, and then up किया, तो जो मेरा leg है, उनके toe पे, समझ लीजिए, मैंने leg रखा, वे उनकी जहाँ पे hill है, वहाँ पे मैं अपनी toe रखोगा, उसके end पे, वहाँ पे, और वो skip करेगा, वो दूसरे leg की जगा लेगा, कुछ इस तरह, yes, अभी वही चीज़ में पीछे ही सेम जाएगी, leg रखके skip, and दूसरा leg रखके skip, so, slowly देखिए and समझे, मेरा leg कहां पे जाता है, and कैसे मैं up करता हो, so, बस इसी तरह करना है, that's it, बार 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 प्रेक्टिस करते रहने से, आपको confidence build up होगा, अभी हम slow में प्रेक्टिस करते, go, one, two, three, four, five, six, seven, पीछे, one, two, three, four, five, six, seven, six, seven, eight, very good, अभी हम, दो स्टेप्स आगे जाएगे और दो स्टेप्स पीछे जाएगे, okay, so, दोनों साथ में करते है, let's start, five, six, seven, go, one, two, three, four, पीछे, five, six, seven, one more, one, two, three, back side, five, six, seven, one more, one, two, three, four, five, six, seven, eight, अब बोडी डिरेक्शन भी देख सकते हो कि किस तरह मेरी बोडी की डिरेक्शन रहती है, बोडी डिरेक्शन, second part is बोडी डिरेक्शन, यह समदना जरूरी है, so, जिस साइड मेरी टो रहेगी, उस साइड मेरा बोडी भी रहेगा, अपर बोडी, अगर मेरी टो को आगे की साइड रखता हूँ, तो बोडी आगे, साइड, अभी पीछे की साइड रखता हूँ, तो पीछे की साइड, यह समदना जरूरी है, आगे, अभी अब पीछे देख सकते हूँ, पीछे मैंने ऐसे इस तरह टो रखी, तो मेरी बोडी भी इस तरह ही पीछे जाएगी, अभी हम टोटल 4 स्टेप्स करेगे और 4 ताम्स करेगे, 2 स्टेप्स आगे की साइड और 2 स्टेप्स पीछे की साइड, So let's start, go 1 2 3 4 5 6 7 1 more, 1 2 3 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 5 6 7 8, सबसे पहले मैं अपना right leg जब उठा तो पहले step के लिए उसके साथ मेरा left hand उपर आएगा right leg and left hand hand के variation कैसे भी दे सकते हो फिंगर्स को open रखनी है ऐसे एंकल उनको clockwise या anti-clockwise आप गुमा सकते हो as your choice हम generally anti-clockwise गुमाएगे so right leg left hand left leg right hand opposite जहेगा बस इस तरह hands में भी variations है जो आप आगे देखने वाले हो यह step समदने के लिए practice करनी बहुत ज़रूरी है so practice practice में आप count भी 8 कर सकते हो counts like 1,2,3,4,5,6,7,8 इस तरह किजिए और अभी मैं hand के variation change करने वाला तो वो आप आराम से देख सकते हो मैं front side से भी hand को में move करूगा इस तरह वही hand को मैं नीचे से भी में आपकी side में move करूगा so जैसे जैसे आप practice करते जाओगे वैसे वैसे आपको confidence आएगा and then आप hands की moment भी आप change कर सकते हो that's it complete दोडिया step का वीडियो एक अलग से बनाया है जिसमें six steps है और अलग-अलग direction में है पर वो करने के पहले आपको पुरा ये जो foundation है four steps वाला वो अच्छे से करना ज़रूरी है उनकी practice करना बहुत ज़रूरी है उसके बाद हम six steps complete दोडिया steps में हम जाएगे जिसमें अलग-अलग variations भी हम आपको सिखाने वाले है उसके पहले आप अभी ये देखिए कि अलग-अलग direction में कैसे जा सकते है so आप आराम से देखिए में अलग-अलग direction में जाके आपको दिखा होगा so watch it झाल-वोजबच्ण प्रोड़ ये झाल-वोजबच्ण देखिए ऊजगे ऊचिते है झाल-वोजबच्ण झाल-वोजबच्ट्टरव जे से ठाएखिए में आपको दिखाने है झाल-वोजबच्टर ऑ्या कि पह तो आपको कि निए टारी है बस आपको यही समझना है It's very simple जिस direction में मैं अपना leg रखूगा और body move करूगा उस direction में मैं चापा हूगा पूरे circle में मैं कोई भी direction में अपना leg रखूगा और फिर उस side में step लेके आगे बढ़ूगा That's it इतना simple है एक चीज जान में रहे कि एक time पे मैं एक ही leg को एक direction में लेके जाओगा उसके बाद मुझे दूसरे leg को उठाना compulsory है One leg, one time only अभी हम लास्ट और एक बर प्रेक्टिस कर लेते हैं तूसेप आगे की side, तूसेप पिछे की side हम और यह total हम eight times करेगे So let's start 5, 6, 7, go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 That's it बस यह यह तोडिया स्टेप का फाउंड एसन Practice makes you perfect That's it मैं अभिशेक खानिया I am a dancer and choreographer from Love2Dance Studio And don't forget be ready for second part also मेरा वीडियो देखने के लिए मैं आपका शुक्रियाद करता हूँ Thanks a lot Keep smiling